सब्सक्राइब कीजिए hashtag Hindi YouTube channel को और दबाइए बेल आइकॉन को ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
जम्मू एवं कश्मीर के अनंतनाग जिले में शुक्रवार को सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ हुई। पुलिस का कहना है कि सुरक्षा बलों ने आतंकवादियों के क्षेत्र में मौजूद होने की जानकारी मिलने के बाद श्रीगुफवारा गांव को चारों ओर से घेर लिया। पुलिस अधिकारी ने कहा कि जैसे ही सुरक्षा बलों ने सुरक्षा व्यवस्था कड़ी की, छुपे हुए आतंकवादियों ने गोलीबारी करनी शुरू कर दी। केंद्र की मोदी सरकार ने आतंकवाद विरोधी कानून गैर कानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम के तहत अलकायदा और आईएस के नए संगठनों को बैन कर दिया गया है। गृह मंत्रालय ने एक यूआईएस और आईएसआईएस के को गैर कानूनी घोषित कर दिया है। आदेश में कहा गया है कि आईएसआईएस के को Islamic State in Khorasan province ISIS Vilayat Khorasan के रूप में भी जाना जाता है। इसमें कहा गया है कि अलकायदा से जुड़ा संगठन एक यूआईएस आतंकवादी संगठन है। गौरतलब है कि जम्मू कश्मीर में पीडीपी बीजेपी गठबंधन की सरकार गिरने के बाद राज्य में राज्यपाल शासन लागू कर दिया गया है। घाटी में राज्यपाल शासन लागू होने के बाद आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा के चीफ महमूद शाह ने इसकी निंदा की है। महमूद ने कहा है कि जम्मू कश्मीर की राजनीति में जो कुछ भी हो रहा है वे गलत है। लश्कर ए तैयबा के चीफ का बयान ऐसे समय में आया है जब घाटी में आतंकी गतिविधियों में जोर पकड़ रखा है। वहीं जम्मू कश्मीर के डीजीपी एसपी वैद्य ने कहा है कि राज्यपाल शासन के दौरान आतंकियों के खिलाफ चलाए जाने वाले ऑपरेशन आसानी से किए जा सकेंगे। उन्होंने कहा कि अब जम्मू एंड कश्मीर का प्रशासन सीधे तौर पर केंद्र के हाथों में होगा। सुरक्षा बलों को फ्री हैंड मिलेगा। ऐसे में यहां चलने वाले ऑपरेशन के दौरान राजनीतिक हस्तक्षेप नहीं होगा। चुनी हुई सरकार की अपनी मजबूरियां हैं। दोस्तों हम आशा करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करने के साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स पाते रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।